वैसे तो हर हिंदू परिवार में पानी का एक कलश या कोई दूसरा बर्तन जरूर होता था जिसमें गंगा जल रखा जाता है। गंगा जल का उपयोग पूजा के लिए, चरणामृत में मिलाने के लिए, मृत्यु नजदीक होने पर दो बूंद मुंह में डालने के लिए जिससे कि आत्मा सीधे स्वर्ग में जाए। भारत में लोग गंगा जल को पवित्र मानते हैं और बताते हैं कि इसका पानी कभी खराब नहीं होता। भारत में लोग गंगा जल को पवित्र मानते हैं और कहते हैं कि इसका पानी खराब नहीं होता। लेकिन अब सवाल ये है कि गंगा जल आखिर खराब क्यों नहीं होता? लेकिन अब इसका जवाब मिल गया है। वर्टिकल बार वैज्ञानिक का कहना है कि गंगा का जल हिमालय में उगी हुए जड़ी बूटियों से स्पर्श होकर आता है। वर्टिकल बार जिसके कारण गंगा के जल की गुणवत्ता पर कोई असर नहीं होता है। वर्टिकल बार साथ में उनका मानना है कि इसमें गंधक, सल्फर, खनिज की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है। गंगा जल में बैक्टीरिया फोस नामक एक बैक्टीरिया भी मिलता है, जिसके कारण पानी के अंदर रासायनिक क्रियाओं से उत्पन्न होने वाले अवांछनीय पदार्थों को खाता रहता है, जिससे गंगा जल की शुद्धता बनी रहते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन बटन को क्लिक कीजिए।